तो बात करते हैं HC verma chapter three question number fourteen exercise का, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन है, क्या बोला है कि a person travelling at 43.2 kilometre per hour applies the brake giving a deceleration of 6 metre per second square to his scooter, how far will it travel before stopping. Deaccelerated motion है यानी कि मतलब एक्सेलरेशन का उल्टा, ठीक है। ये डेसेलरेशन मतलब क्या होता है यार, डेसेलरेशन जब भी लिखा हो इसका मतलब स्पीड कम हो रही है, ठीक है। तो ठीक है, इनिशियल स्पीड क्या दी हुई अपने को 43.2 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। और how far will it go before stopping, before stopping में स्टॉपिंग का मतलब क्या हुआ कि फाइनली उसकी वेलोसिटी क्या होने वाली है, ज़ीरो होने वाली है, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, गिवन लिख लेता हूँ सबसे पहले। गिवन लिखने से ना अपनी जो टेंशन है वो काफ़ी कम हो जाती है, ठीक है। हमेशा लिख लेना चाहिए गिवन, ठीक है। तो अपन एक काम करते हैं, यू बराबर कितना लिख लेते हैं, 43.2 किलोमीटर पर आवर। और मैं हमेशा बोलता हूँ, हमेशा खेल कूद अपने को ऐसा यूनिट्स के साथ ही करना चाहिए, ठीक है। तो 43.2 किलोमीटर पर आवर को कन्वर्ट करेंगे अपन किसमें, मीटर पर सेकेंड में, तो क्या किए अट्ठारह बाय पाँच जो भी आएगा उससे, ठीक है। यू आ गया, ए कितना है, अब सोचो, अब वो डी एक्सेलरेट कर रहा है यानी कि उस, उसकी स्पीड कम हो रही है, यानी कि वेलोसिटी के अगेंस्ट होगा एक्सेलरेशन। अगर वेलोसिटी राइट साइड में होगी तो एक्सेलरेशन लेफ्ट साइड में। ये बात समझ लो कि स्पीड कम होने की कंडीशन ही यही होती है कि अगर वेलोसिटी ऐसे है तो एक्सेलरेशन ऐसे होना चाहिए, ठीक है। अगर v ऐसा है तो a ऐसा होना चाहिए, यानी कि अपोजिट होना चाहिए, तभी जो है स्पीड कम होती है, ठीक है। अगर वेलोसिटी ऐसी है, एक्सेलरेशन भी ऐसा है, तो भी क्या होएगा, स्पीड बढ़ेगी। अगर वेलोसिटी ऐसी है, एक्सेलरेशन ऐसा, तो भी क्या होगा, स्पीड बढ़ेगी, ठीक है। इस केस में स्पीड बढ़ेगी, इस केस में बढ़ेगी, पर इस केस में क्या होएगा, स्पीड कम होएगी, ठीक है। तो u को मैं क्या लिखा हूँ, प्लस फोर्टी थ्री लिखा हूँ, ठीक है। तो मैं a को क्या लिखूँगा, माइनस सिक्स, ठीक है। अब ये तो ऑलरेडी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर में दिया हुआ है, ठीक है, तो कोई टेंशन नहीं। और क्या बोला मैं, बिफोर स्टॉपिंग लिखा हुआ है, यानी कि फाइनल स्पीड यानी कि v is equal to zero हो गया, ठीक है। क्या निकालना है अपने को, how far will it go before stopping. तो कौन सा, सिंपली यार दिख रहा होगा, v दिया हुआ है, a दिया हुआ है, u दिया हुआ है। सबसे सटीक फॉर्मूला मेरे को तो यही दिखाई दे रहा है, v square is equal to u square plus two a s, ठीक है। V कितना है हमारे पास, ज़ीरो, u कितना है अपने पास, forty three point two into eighteen by five का होल स्क्वायर plus two into A कितना है माइनस सिक्स इंटू एस, ठीक है। सिंपल सी इक्वेशन है, एस को सॉल्व कर लेना। देखो पॉजिटिव आएगा क्योंकि जो अपना ये वाला टर्म आएगा वो कहाँ जाएगा, लेफ्ट हैंड साइड में चले जाएगा, तो नेगेटिव होके जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर नेगेटिव साइन है, नेगेटिव नेगेटिव कट जाएगा, एस की वैल्यू कैसी आएगी, पॉजिटिव आएगी। मैं आंसर सीधा लिख ले रहा हूँ, ठीक है, कैलकुलेशन आप लोग खुद कर लेना। इसका आंसर आएगा बारह मीटर, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल सॉल्यूशन था। Thank you.